शनिवार शाम हुए नक्सली हमले के बाद से लापता बताए जा रहे छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नंद कुमार पटेल और उनके बेटे दिनेश पटेल के शव रविवार सुबह घटनास्थल से थोड़ी दूरी पर बरामद किए गए। उनके बारे में बताया जा रहा था कि नक्सली उन्हें अगवा करके ले गए। रविवार सुबह उनका शव दरभा घाटी में बरामद हुआ। इससे पहले जुलाई 2011 में भी गरियाबंद जिले में नंद कुमार पटेल के काफिले के रास्ते पर नक्सलियों ने विस्फोट किया था, जिसमें वे बाल बाल बच गए थे। नंद कुमार पटेल वर्ष 1990 से खार्सिया विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते आ रहे हैं और इस क्षेत्र से पांच बार विधायक रह चुके हैं। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच उन्होंने मध्य प्रदेश सरकार में सिंचाई विभाग के राज्य मंत्री के रूप में कार्य किया। फिर राज्य के गृह राज्य मंत्री भी बने। दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में वे मध्य प्रदेश में दिग्विजय सिंह कैबिनेट में कैबिनेट मंत्री बनाए गए और उन्हें गृह मंत्रालय का प्रभार मिला। छत्तीसगढ़ राज्य के गठन के बाद नवंबर 2000 में उन्होंने गृह, जेल, परिवहन आदि कई विभागों की जिम्मेदारी संभाली। अप्रैल 2011 में उन्हें प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई। इस साल होने वाले विधानसभा चुनावों के मद्देनजर पार्टी ने 12 अप्रैल से परिवर्तन यात्रा की शुरुआत की थी और पटेल इसी अभियान में जुटे हुए थे, जिससे लौटते वक्त शनिवार को नक्सली हमले का शिकार हो गए। Bureau report, DD news.